Hello guys, kaise hain aap log? Mera naam hai Deepak Singh aur Main Swagat karta hun aapka apne is YouTube channel Mr Plumber and Electrician में। गाइस, जैसे कि आपने थंबनेल देखा होगा, आज इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिले, क्योंकि wall hung toilet seat के पॉइंट किस तरीके से तैयार किए जाते हैं आज इस वीडियो में आपको अच्छे से समझाऊंगा, क्योंकि ये पहले मैंने आपको प्रैक्टिकल आपको लाइव करके दिखाया। अब मैं आपको इस, इस सारी मेजरमेंट इसका कितना होना चाहिए, हाइट कितनी होनी चाहिए, इस चीज़ के बारे में पूरा कंप्लीट आपको बताऊंगा। और फ्लोर की हाइट कितनी होनी चाहिए, फ्लोर से हमारे toilet seat का जो पॉइंट कितनी हाइट पे होना चाहिए, और वो सिस्टम बॉक्स हमारा कंसील्ड सिस्टम होता है उसकी हाइट कितनी होनी चाहिए, आपको अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी। तो गाइस, वीडियो को ज़्यादा समय ना देते हुए मैं आपको वीडियो शुरू करता हूँ। तो गाइस, अब मेन क्वेश्चन ये आता है कि जब हम काम करते हैं तो हमें मालूम नहीं होता कि bathroom का लेवल क्या आने वाला है। इस चीज़ का हमेशा आपको ध्यान रखना होगा। अगर तो आपका पूरा अच्छे तरीके से बढ़िया इंजीनियर से आपका ये आर्किटेक्चर जो मैप बना होगा, ड्राइंग बना होगा, फिर तो आपका लेवल पूरा करेक्ट मिल जाएगा। अगर आपका किसी भी आम खुद का तैयार किया हुआ नक्शा है तो उसमें आपको wall hung toilet seat का पॉइंट देना तो उसमें थोड़ी सी दिक्कत आती है। तो आज इस वीडियो में आपको समझाऊंगा। तो गाइस, इसमें क्या है कि जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको फ्लोर का लेवल निकालना होगा। फ्लोर का लेवल किस तरीके से निकाला जाएगा, जैसे आपके bathroom में एंट्री करने वाली चौखट होती है, उस चौखट का जो नीचे का हिस्सा होता है, समझो वही एक फ्लोर का लेवल होता है। उस चौखट को ज़्यादा नहीं दबाते, कम से कम आधा इंच दबा देते हैं, उससे उससे ज़्यादा उस चौखट को नहीं दबाते। जो हम दरवाज़ा होता है उसकी चारों ओर जो बाउंड्री होती है चौखट, जैसे मान के चलो ये चौखट है, इस चीज़ का नीचे का हिस्सा जो होता है वही चौखट होती है, उसका जो आधा इंच उसको दबा सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं दबाते, क्योंकि अगर उससे ज़्यादा दबा देते हैं उसको सीलन के कारण फिर जंग लगना शुरू हो जाता है, इसीलिए उसको दबाते नहीं हैं, उसको बिल्कुल टाइल का लेवल उसको देते हैं। तो मैं आपको समझाता हूँ, सबसे पहले ये फ्लोर का लेवल निकाला जाता है। फ्लोर का लेवल अगर आपने निकाल के देखना है कि किस तरीके से निकाला जाता है, आप मुझे कमेंट करना, आपको अच्छे से बताऊंगा कि फ्लोर का लेवल किस तरीके से निकाला जाएगा, कि जिसके उस फ्लोर के लेवल के हिसाब से हम wall hung toilet seat का पॉइंट दें। तो आपको अच्छे से बताऊंगा मैं। अगर आप मेरे को कमेंट करेंगे मैं उस चीज़ की अलग से वीडियो लेके आऊँगा, आपको समझ आ जाएगी। तो गाइस, सबसे पहले हम निकालेंगे फ्लोर का लेवल। जैसे ये हमारा फ्लोर है, ये हमारा फ्लोर है, और इस मतलब मान के चलो इस फ्लोर, ये नीचे का फ्लोर है, और ये मान के चलो ये दीवार है। इस दीवार में हमने toilet seat wall hung के जो wall hung toilet seat के पॉइंट देने हैं, तो किस तरीके से देंगे हम, मैं आपको अपने मेजरमेंट बताता हूँ। सबसे पहले कि जो हमारा फ्लोर से 110 एम एम का जो पाइप होता है जिसमें से वेस्टेज जाना है, उसकी हाइट होनी चाहिए इस फ्लोर से 11 इंच। मान के चलो ये 11 इंच पे हमारा 110 एम एम का पाइप आ गया।
ये हो गया 11 इंच, इसकी हाइट 11 इंच बोल देते हैं हम। ये 11 इंच हमारा फ्लोर से 110 एम mm के पाइप की हाइट हो गई। और यहाँ से हम अपने toilet seat के जो सिस्टम बॉक्स है उसकी हाइट कितनी रखेंगे, तो यहाँ से गाइस यहाँ पे तो मैंने इंच के हिसाब से बता दिया, बट यहाँ पे क्या करना होगा आपको, यहाँ पे इसका डिस्टेंस है जो मैं आपको अच्छे से बताता हूँ, जो जो इस toilet seat का जो फ्लश का पॉइंट है वो 75 एम एम होना चाहिए। अगर आप 75 एम एम करते हो फिर आपको अच्छे से toilet seat का जो मेजरमेंट अच्छे से मिल जाता है। अगर पहले आपको फ्लोर का लेवल निकालना है, फ्लोर के लेवल से आपको उसके बाद ऊपर 110 एम mm का जो toilet seat का पाइप होता है उसका मेजरमेंट मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि toilet seat का वो जो पॉइंट होता है उसका क्या होता है सिस्टम मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मान के चलो सबसे पहले हमने हम चाहते हैं कि toilet seat के नीचे चार इंच जगह बच जाए, तो ये toilet seat के नीचे चार इंच की जगह बच गई, चार इंच जगह बचा दी हमने। और उसके बाद यहाँ से हमारी toilet seat शुरू होगी, जो कि इस जो हमारा 110 एम mm का पाइप है इसका जो सेंटर होता है toilet seat के अंदर सात इंच सेंटर होता है। तो यहाँ से अब ये मान के चलो ये चार इंच हमने छोड़ दी, ये फ्लोर लेवल है और ये चार इंच का गैप है हमारी toilet seat और फ्लोर के बीच में, और यहाँ से यहाँ तक का सेंटर, यहाँ तक का सेंटर है जो सात इंच होना चाहिए। यहाँ तक का जो हाँ, बीच में जो होता है ना इसका डिस्टेंस सात इंच का होता है। आप अच्छे से ध्यान रख लेना जब भी आप toilet seat क्या मैं आपको अच्छे से बताता हूँ। पहले आपको फ्लोर लेवल निकालना है, फ्लोर लेवल निकालने के बाद फिर आपको निकालना है कि फ्लोर और toilet seat के बीच में डिस्टेंस, वो हमें चार इंच का छोड़ना है। चार साढ़े चार कर दें, पाँच इंच का कोई दिक्कत नहीं, ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे फ्लोर और toilet seat का डिस्टेंस हम चार इंच रख रहे हैं। चार इंच के बाद हमारी toilet seat शुरू होगी और वो हमारा पॉइंट बिल्कुल सात इंच सेंटर में आएगा ये वाला। और सात इंच सेंटर के बाद इस पॉइंट के ऊपर हम मेजरमेंट लगाएंगे तो पचहत्तर एम एम हमारा ये पॉइंट आएगा कंसील्ड सिस्टम का। तो अगर गाइस आप कंसील्ड सिस्टम लगाते हैं हाफ फ्रेम या फुल फ्रेम, उसमें तो आपको मेजरमेंट या कोई भी पॉइंट बनाने की ज़रूरत नहीं है। बट आप इस तरीके से करेंगे क्योंकि 110 एम एम का अगर पीवीसी पाइप को निकालेंगे तो उसमें आपको थोड़ी सी दिक्कत ये आएगी कि आपको अच्छे से मेजरमेंट रखना होगा। और उसके बाद में आप जब सीपी करते हैं, हमारे toilet seat के डब्बे वगैरह लगाते हैं या टैप वगैरह लगाते हैं, नल वगैरह फिट करते हैं, तब आपको toilet seat फिट करने के लिए यहाँ अंदर स्क्रू लगाने पड़ेंगे, बड़े बड़े रैन बोल्ट वो लगाएंगे। उसके बाद उसके ऊपर toilet seat को आप फिट करेंगे। तो उसमें थोड़ा सा दिक्कत ये आ जाती है कि जब आप toilet seat को फिट करते हैं, वो रेन बोल्ट होते हैं, वो होते तो काफ़ी हैवी हैं, बट जो दिमाग होता है ना, वो सोचता पता नहीं ये वजन उठा पाएंगे कि नहीं उठा पाएंगे। इस चीज़ का बहुत मतलब कई क्लाइंट करते हैं कि यार ये वजन उठा भी पाएंगे या नहीं उठा पाएंगे, इस चीज़ का थोड़ा होता है। तो अगर आप कंसील्ड सिस्टम लगा देते हैं फुल फ्रेम या हाफ फ्रेम, उनमें तो आपको ये पॉइंट बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप लगाते हैं, मतलब फ्लैश वाल लगा देते हैं, मेट्रोपोल फ्लैश वाल होता है जो, अगर उसको लगा देते हैं, फिर आपको वो जो हमारे ये पॉइंट है बिल्कुल करेक्ट होने चाहिए। अगर आपका थोड़ा सा भी ऊपर या नीचे हो जाएगा तो काफ़ी दिक्कत आएगी। तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि पॉइंट किस तरीके से बनाए जाते हैं। तो गाइस आपको मैंने पॉइंट बना करके दिखाए किस तरीके से बने, आपको समझ आ गया होगा एक एक मेजरमेंट का भी क्या होता है इसका मेजरमेंट और कितनी हाइट पे toilet seat का पॉइंट, कैसे कैसे फ्लोर का। अगर आप चाहते हैं कि फ्लोर का लेवल कैसे निकाला जाता है तो मुझे कमेंट करना, फिर मैं आपको कम्प्लीटली प्रैक्टिकली तरीके की हमारी नेक्स्ट वीडियो या नेक्स्ट काम हमारा एक आने वाला है जिसमें हमने कंसील्ड सिस्टम फिट करनी है और उसका फ्लोर का लेवल भी आपको निकाल करके दिखाएंगे और उसको फिट करके दिखाएंगे अच्छे तरीके से कंसील्ड सिस्टम को, और उसकी हम toilet seat भी फिट करके दिखाएंगे आने वाले नेक्स्ट कुछ दिनों में। क्योंकि अगर आप कमेंट करो फिर मैं आपके लिए वीडियो लेके आऊँगा फ्लोर का लेवल निकालने के लिए कि फ्लोर का लेवल किस तरीके से निकाला जाता है। सो guys मेरी वीडियो आपको कैसी लगी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर दिए बताया करें, क्योंकि अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो भी मुझे कमेंट करें, आपको मैं वाइट बोर्ड के ज़रिए से कंप्लीट बताने के लिए तैयार हूँ। अलग से अलग कोई ना कोई आइडियाज़ मुझे दीजिए, मुझे दीजिए जो मैं आपके लिए लेके आऊँ, आपको जो दिक्कत होती है उसके लिए मैं कंप्लीट आपको बता पाऊँ। सो guys मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करना, तो गाइस लाइक करना, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। So thank you for watching this video.